नमस्कार देशवासियों और कैसे हैं आप सब बढ़िया मौझ में मौझ बाहरा सब खैरियत अच्छे दो तरह चलाइए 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 तो यह वाद फिर से स्वागत है आपका पॉड़ी की हसीन वादियों से और दिख रहा हूंगा आपको हमारे पीछे पॉड़ी आज बढ़ी अच्छी सी धूब खिली है और पाहडों में से ना बारिस के बाद धूब खिलती तो बड़ा क्लियर व्यूस हो जाता मतलब आपके रेंज जो होती है न देखने को बढ़ जाती है सामने देख रहे हैं तो कल पर धुनती तो इतना नहीं दिख रहा था आज काफी दूर तक और क्लियर दिख रहा है कलर भी काफी अच्छा रहा है कलर कॉंट्रास्ट इन्हांस हो रखा है मतलब ना एक नम बढ़िया इतर यह रहा पॉड़ी वाववववववववववव धूब में खिला हुड़ी हम कहां जा रहे हैं आज हम चारत देवल गड़ क्या है देवल गड़ माता का मंदर ने वाँ पर च्री वह वैसे एक घर है और घर में महल है महल मंदर में और उसको ही टैंपल का रूप देख रहा है यह ठीक अरे मेरे उंगली पर फोकॉस हो गये तब तर तो ऐसे जो मेरे उंगली के निच्छे जो काओं है वह सुमाड़ी और उ यह एक तुम पहले लेट हैं है और उपर से यह फोटो शूट अलग चल रहा है इनका हाँ फोटो शूट ने रूग रहा है इनका जाना नहीं मंदिर कब जाएंगा मंदिर अच्छा अच्छा परकिरती करना जा रहे बढ़िया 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 खुसमी बहुत प्यार है और यह पेड़ दो ना कितना प्यारा खिल रखा है अब यहाँ चेंज हो गए एक्टर चेंज हो गए सेव नेचर सेव अर्थ पेड़ बचे रहेंगे ना तो अच्छा लगेगा देखने में हर किसी को अच्छा लगता है लेकिन जब खुद पर बार ही आती ना पेड़ बचाने की या प्लान्टेशन करने की तब कोई नहीं करता बहुत पेड़ लगें अब पहुंचके हम देवलगड के मंदिर में यह है गौरा देवी प्राचिन सिद्ध पीठ है और यहां से सीडिया है कुछ डेड़ सु मीटर के दूरी बहुत यह मंदिर चलो फिर पहुंचके अभी हम मंदिर में कोई कांगडा के कोई राजा थे उन्होंने यहां पे मंदिरों के स्थाफना कर रही थी उसके बाद गड़वाल के राजा आजेपाल ने यहां पे खा कि कलाकारी हैं और सारा पौराणी है अगर हमें कोई मिलता है कोई इसके बारे हमें यहां पर ग्यान दे सके तो जरूर पराप्त करेंगे ग्यान देखते हैं अगर कही से मैं पता लगे तो लेकिन मंदिर के भवेता बहुत है खुशूरत है अगरे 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 परादेवी मंदिर और भेरो बाबा का मंदिर है यहां अब हम जाएंगे माता राजश्वरी के मंदिर में तो गौरा देवी और माता राजश्वरी के मंदिर ही यहां पर सबसे मेन है और इन मंदिरों में मेला भी लगता है बैसाग के मेने में यानि कि अप्रेल माहा में इस पैसे 14 अप्रेल को अद्ध होता है लेकिन इस बार 13 परेल को वाता है यहां मेला बहुत बभ्य मेला होता है और जो मंदिरों की बनावट है यह शैली है जो उत्राखंड में जितने लगबग पॉराण अईका और पटसित मंदिर है उनकी एक ही शैली है उसी शैली पर यह मंदिर भी बना हुआ है निच्चे जफिर सोड़ा उपर अबर हल्की सी चड़ाई है ना चड़ाई का तो आपको पता है जब मैं चड़ाई चड़ता हूं मेरी आवाज नहीं आपाती है जरह तो फिर कैसा लगा भई बड़ा अच्छा लगा राजा के महल में आके है तुम्हारा गौं में भी नहीं सी तिवारी बेलकुल सही यह जो भवन था यह जो जहां देवी थी यह है मतलब यह समझो कि जब यहां पे आजयपाल जीन हम यहां पे थे राज आजयपाल तो उनका यह राज महल मानते हैं इसी वज़े से आपने देखा होगा जो मंदिर था वो तीसरी मंजिल पे था तो माता राजे सोरी जो है यह गुप्त देवी भी बोलते हैं अभी मैं पंडी जी से मेरी बहुत देर यहां पर बात चीद हुई पंडी जी कैमरे के सामने नहीं आना चा आते हैं और यही जगा जो असली देवलगड है और यही था जहां पर यह मंदिर है या यह महल है जो भी आप जिस जो भी नाम लो तो यही असली देवलगड था और हम जा रहें थोड़ा सा नीच्छे पी राजा को कोट भी दिखाएंगा आपको जहां पर नयायले राजा क तो इस मंदिर से थोड़ से निच्छे उतर के वह भी है आजा यह देखो बढ़ी यहां से हो सकता यहां पर बैठ के वह न्याय परकिरिया चलती होगी यह उनका हो रहा होगा कोट नयाय ले अच्छा ऐसा कुछ दिख रहा आपको इसा लिखा हुआ है जैसे ना कुछ इसमें पथ्रों में नकासी निए कुस तो लिखा हुआ है जिसे हम पढ़ नीपा रहे हैं एक तो अपनी पढ़ाए लिखाई भी कम है ना पता नहीं क्या लिखा हुआ है बद लिखा को महल बहुत ही बहतरीन लाइब एक दम तो यह बहुत ही पुरानिक अस्थान तो ही एरे बोलते हैं कि पंद्रों सो सताफदी कर डाइम पर राजा आजयपाल यहां पर थे और उस से पहले कांगडा के राजा यहां पर थे यानिए यह जगह आज की नहीं बहुत पुरानी ह है और जो जहां मंदिर सबसे पहले जिस मंदिर हम गहे थे वो मंदिर यह है माता गौरा गौरी देवी का मंदिर उपर उसके उधर है जो में राजा का महल था या राजे स्वरी माता का मंदिर क्या है तो वैस सवारी कैसा रहा तुमारा मंदिर बर्मण है बड़िया लगा है मौसा मिए च्छा होने माद है रेकि जी आप लागा तिलारा भाष करो यार और यह इन्हों ने गाना गाना शुरू कर तो अभी आसा है आगे हम मंदिर से आब हम हमारा सबर शुरू होता है वाड़ी के तरह लिए क्या बोलरहे है क्यों द्रीपर इंदीब इन कर रा अरे यार यह गलत बात है अगली ज़ी ए लिए बतलना पड़ेगा यह ए आध काही रूपकी ने रहा है चलो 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 प्रश्च कर नहीं है कि यहां लगा दि किसी ने आग जंगल में अब रखाया जंगल में अब पजाने कौन लगा गया यारे आग क्यों कर रहे हैं ऐसा उत्राखंड में अगर जंगल नि रहेंगे न तो फिर कुछ नहीं बचेगा यार मैंने आग तो मैं बुजा देता है तो मैं बुजाओं कैसे वा निचे मेरे को पता भी नहीं उत्राखंड जाना जाता है अपने जंगलों के लिए परकृती के लिए ठंडी ठंडी हवाओं के लिए और एकदम मतलब जिसे बोलते हैं पॉलिशन फ्री वातावरण के लिए कोई परदूरसन नी कुछ नी क्या कहां लेके जा रहे हो यह उत्राखंड को ऐसे आगे लगाते रहोगे तो मैं कुछ कोशिस करता हूं जर्ब बुजाने की कि मुझसे तो थोड़ा बहुत हो सकता था मैंने वा आग बुजा दी हलका कि अ है कि अ है रहे हम ने किष्ण है पस्टाइट भेज आप ने जरची निशार एंग है झाल है O my God हुष मैर झाल खाल हुष मैर झाल झाल वह तो भी आसो पोगदो भाल वाव घर वह पाल आपको प्रामारागा पा में आपको में इसके का पाले से एफ जाले ने प्सक्राइब ज़ा है आपको में आपकोन आपको ऑखको तो एक्षरी सफर करते हैं हम उत्रे नीचे तो सड़क से थोड़ा और नीचे उतरे इसाथ में काफी पानी रहता है हम लका हलका फूल का कम है हलका सही है मतलब तो हल्का समया पे हाथ मूँ दोने के लिए आ गए हम थोड़ा फ्रेशनेस आ जाती है न सफर करके और यहां पे एक छोटा मोटा विसार्ट भी है बच्चे वहां जूला जूल रहे हैं हमने का थोड़ा जूल तब तक हम हाथ मूँ दूल ले तो और मौसम हो गया एकदम चें य contributes करें सब्सक्रारल कर यूल्स ОЧा कंद़ा ये लोकेशन भी अच्छी जाओ और यह लोकेशन ही खंड misiable वोलते हैं झावां खंडा मैं आज है बगल में फ्रेश इनके वह मीत है शार्मेटां में कॉ अच्छा लगा है मिरेको भीके अच्छा लगा यहां मैं अम्दमिय्स बैजने कि ऐसा होगा लेकिन खुल मिलागे इन्वार्मेंट नीन दियाटा लोकेशन भी अच्छी और खाना भी लोगी यह लगी बारिज भागो भागो बच्चो भागो वारीम जुना जा रहां रहा है चलो जल्दी चलो इसी बारिश के पाथ मौसम बहुत ही ज्यादा सुवावना क्योंको सुवावना दो पहले ज़ा अब बहुत ही ज्यादा सुवावना हो गया ओ बच्चा बार्टी खाना चल रहा है वेरी गूड अब ऐसा है भर्मन हमारा हो गया कुल मिला के बहुत अच्छा रहा एक नई जगा गए कुछ नई चीजें सीखी कुछ इतियास के बारे में पता लगा कुछ हमारी संस्कृति के बारे में पता लगा और जंगलों में आग लगी थी वो देखके बहुत बुरा लगा उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारा आज का ये भर्मन ये ब्लॉग जो हमारा परियास्ता कुछ नई चीज आप तक पहुंचाने का अच्छा लगा हो अच्छा लगे तो जड़ा चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना तो फिर आज इन्ही सब्दों के साथ मे हजते रहिए मुस्कुराते रहिए और किल कुलाते रहिए